हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे डीएलएड के जिन स्टूडेंट्स के कम percentage बनी है तो उनको क्या प्रोसेस रहेगी, उनके लिए रीट में या फिर सीटेट वगैरह में क्या स्कोप रहता है रिजल्ट का और percentage कहाँ मायने रखती है, उनके लिए सारी बात हम यहाँ पर करने वाले हैं, चाहे फर्स्ट ईयर का हो या सेकेंड ईयर का हो, सभी की हम यहाँ पर ओवरऑल बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आपको बिना स्किप किए देखना है ताकि सारी जानकारी आपको कंप्लीट समझ में आ जाए। तो आइए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप ये पेपर कटिंग देख पा रहे हैं कि तृतीय श्रेणी भर्ती नए साल में मिलेंगे इकतीस हज़ार टीचर्स। अभी की जो रीट भर्ती है इकतीस हज़ार पदों पर, उसकी ये पेपर कटिंग है दोस्तों लेटेस्ट अपडेट की। बाकी सारी बातें यहाँ पे आप कटिंग में आप पढ़ लेना, ज़्यादा कोई खास इंपॉर्टेंट आपके लिए बात यहाँ पर नहीं है। मेन बात हम यहाँ पर करेंगे जिन स्टूडेंट्स के percentage कम है फर्स्ट ईयर में या सेकेंड ईयर में या ओवरऑल बीएसटीसी कंप्लीट होने पर, तो percentage का यहाँ पर क्या महत्व रहता है रीट में, उसकी यहाँ पर बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको बीच में बॉक्स दिख रहा है, यह रहेगा चयन का आधार। तो इसमें पहले बात करते हैं लेवल फर्स्ट की। लेवल फर्स्ट वाला ये हमारा काम का है। तो यहाँ पर देखिए रीट के नंबरों के हिसाब से सीधी मेरिट बनेगी, यानी 150 अंकों में से जितने अंक आए हैं अन्य कोई नंबर आपका नहीं जुड़ने वाला है। यानी कि आपके 150 नंबर का रीट का पेपर होता है, उसमें से आपके जितने नंबर आ रहे हैं उसी नंबर से आपकी कट ऑफ जारी होगी, उसी पर आपकी मेरिट बनेगी। आपके ट्वेल्थ के या फिर बीएसटीसी के नंबर यहाँ पर काउंट नहीं होने वाले है, यानी कि आपकी बीएसटीसी की percentage कुछ भी हो कोई मायने नहीं रखती है। तो ये दोस्तों जिन स्टूडेंट्स के percentage कम है उनके लिए यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा मोटिवेशन है कि आपको बिल्कुल भी हार नहीं माननी है, थोड़ा सा भी आपको डीमोटिवेशन फील नहीं करना है और अपनी तैयारी में अभी से जुट जाना है। बीएसटीसी फर्स्ट ईयर वाले हैं तो उनको सेकेंड ईयर की तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी है और अगर बीएसटीसी आपकी कंप्लीट हो गई है तो आपको रीट की नई भर्ती की तैयारी शुरू कर देनी है। और जिन स्टूडेंट्स का अभी सिलेक्शन होने के चांसेस हैं उनको ढेर सारी शुभकामनाएं, और जिनका नहीं हो रहा है सिलेक्शन या सिलेक्शन के आसपास नहीं है तो आपको अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी है। और ऐसे टाइम टाइम पर आपको मोटिवेशन और लेटेस्ट अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। और फिर भी इस संबंध में और भी कोई आपका डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स में शेयर करेंगे। चलिए जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ।